नमस्कार दोस्तों, स्वागत है अपने YouTube channel top trending GK में। दोस्तों आज तीन फरवरी को जो Railway NTPC का एग्जाम कंडक्ट हुआ है दोनों शिफ्टों में, तो प्रथम शिफ्ट का वीडियो पहले ही डाल दिया था, यदि आपने नहीं देखा तो जरूर देख लेना। इस वीडियो में देखने वाले हैं तीन फरवरी की सेकंड शिफ्ट में पूछे गए टोटल यहाँ पर चालीस सवाल मिल चुके हैं और ये सभी सवाल एक्स्ट्रा फैक्ट सहित कवर करने वाले हैं, ताकि आने वाले शिफ्ट में जिन भी कैंडिडेट का एग्जाम होता है और इनसे रिलेटेड सवाल बनते हैं तो आपको जरूर फायदा होगा। बने रहेगी वीडियो के एंड तक। और इसकी pdf फाइल के लिए आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम चैनल की लिंक मिल जाएगी, वहां पर दोनों ही शिफ्टों की pdf फाइल मॉर्निंग को अवेलेबल हो जाती है और लिंक है उसी से आपको pdf जो टेलीग्राम चैनल है वो ज्वाइन करना है। अदरवाइज बहुत से फेक चैनल है टेलीग्राम पर, तो लिंक से ही ज्वाइन करना है। तो चलिए यहाँ पर कंटिन्यू कर लेते हैं। तो सेकंड शिफ्ट में इन सभी कैंडिडेट का बहुत बहुत धन्यवाद जिन्होंने टेलीग्राम पर रियल और ऑथेंटिक सवाल है वो सेंड किया। आप भी अपने शिफ्ट में पूछे गए सवाल भेज सकते हो, इसके लिए आपको टेलीग्राम से जुड़ना होगा। और बाकी सवाल कंटिन्यू करें उससे पहले मैं आपको बता दूं, जिन भी कैंडिडेट ने अभी टेस्ट सीरीज ज्वाइन नहीं की है तो आपके लिए बेहतरीन ऑफर है। यहाँ पर ऑफर ये है कि दो सौ निन्यानवे रुपये में आपको एक वर्ष की अनलिमिटेड वैलिडिटी के साथ में ऑल एग्जाम, सेंट्रल हो गया, स्टेट हो गया, सभी गवर्नमेंट एग्जाम की तैयारी एक साथ यहाँ पर मॉक टेस्ट आप अटेम्प्ट कर सकते हो। इसमें भी यदि आप टी टी जी के कूपन कोड अप्लाई करोगे तो आपको एक्स्ट्रा तीस रुपये का और डिस्काउंट मिल जाएगा। आपकी कंसेप्ट कितना ही कवर हो जाए, जब तक आप मॉक टेस्ट अटेम्प्ट नहीं करेंगे तो एग्जाम में आपके सवाल मिस होने वाले हैं, क्योंकि टाइम मैनेजमेंट बहुत ज़्यादा ज़रूरी हो जाता है। और डेली मेरे को बहुत से कैंडिडेट मैसेज करते हैं कि हमारे मैथ में सवाल दे कि नहीं पाए, कारण क्या रहा कि उनका टाइम मैनेजमेंट नहीं रहा और लास्ट में सवाल मिस हो गए। इसके लिए प्रैक्टिस बहुत ज़्यादा ज़रूरी है और प्रैक्टिस के लिए आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इसकी लिंक मिल जाएगी। यहाँ पर एक वर्ष की वैलिडिटी के साथ में आपको एक ही पास के अंतर्गत आप सारे मॉक टेस्ट लगा सकते हो। एनटीपीसी, ग्रुप डी या फिर किसी भी सेंट्रल या अदर स्टेट गवर्नमेंट एग्जाम की तैयारी कर रहे हो तो सारे एक ही पास में एक वर्ष की वैलिडिटी मिल रही है। ग्रुप डी के एक सौ सत्तर प्लस मॉक टेस्ट हैं। एनटीपीसी के अभी जो एग्जाम चल रहे हैं उनके स्मृति आधारित मॉक टेस्ट भी आप लगा सकते हो, एक सौ बासठ प्लस मॉक टेस्ट हैं। तो ज़्यादा जानकारी के लिए आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स जरूर चेक कीजिएगा। तो चलिए कंटिन्यू कर लेते हैं। आपके सामने जो पहला सवाल है देखिएगा, तो ये रिपीट हुआ सवाल, इजी सवाल आ गया। योजना आयोग है वो कब भंग हुआ था? तो मैं एक्स्ट्रा फैक्ट में बहुत बार बता चुका हूँ, दो हज़ार चौदह में ये भंग हुआ था। तो आपके ऑप्शन में दो हज़ार चौदह पंद्रह इस प्रकार दिए गए थे, डेट और मंथ नहीं था। तो योजना आयोग है ये जो डिजोल्व हुआ है, भंग हुआ है, वो पंद्रह अगस्त दो हज़ार चौदह को प्रधानमंत्री ने लाल किले के प्राचीर से इस योजना को बंद करने की घोषणा की है और इसके स्थान पर नीति आयोग है वो रिप्लेस हुआ है। एक जनवरी दो हज़ार पंद्रह को नीति आयोग की स्थापना की गई है और योजना आयोग की स्थापना इससे पहले एनटीपीसी में आ चुका है, आपको पता होना चाहिए। पंद्रह मार्च उन्नीस सौ पचास को योजना आयोग की स्थापना की गई थी। अब मैं बात कर लेता हूँ योजना आयोग के प्रथम अध्यक्ष, मतलब योजना आयोग के प्रथम अध्यक्ष कौन होंगे जो उस समय प्रधानमंत्री रहे होंगे, तो उस समय थे जवाहरलाल नेहरू, उन्नीस सौ पचास से चौंसठ तक के अध्यक्ष रहे हैं योजना आयोग के जो प्रथम अध्यक्ष हैं। बात करूं योजना आयोग के अंतिम अध्यक्ष जो दो हज़ार चौदह में ये योजना आयोग है ये भंग हुई थी, उस समय डॉक्टर मनमोहन सिंह प्रधानमंत्री थे, तो ये अंतिम अध्यक्ष थे।
अब पूछ रहे भाई योजना आयोग के प्रथम डिप्टी चेयरमैन कौन थे प्लानिंग कमीशन के, तो वो थे गुलजारी लाल नंदा और अंतिम थे मोंटेक सिंह अहलूवालिया। और नीति आयोग की स्थापना है, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में आता रहता है, एक जनवरी 2015। अगला सवाल यहाँ पर नीति आयोग से पूछा गया कि नीति आयोग के प्रथम अध्यक्ष कौन थे, तो मैंने योजना आयोग को आपको बता दिया है, ये रिपीट हुआ सवाल। प्रथम चेयरमैन थे नीति आयोग के नरेंद्र मोदी थे। और बात करें नीति आयोग के प्रथम वाइस चेयरमैन कौन थे, तो अरविंद पनगड़िया थे। अभी आप कमेंट करके बताना, मैं डेली आपको बताता हूँ नीति आयोग के अभी वर्तमान में वाइस चेयरमैन कौन है, वो आप कमेंट करके बताना। अरविंद पनगड़िया प्रथम थे, अभी कौन है वो बताना आप। अगले सवाल की ओर बढ़ते हैं। भारत का मानव युक्त प्रथम अंतरिक्ष यान कौन सा है, ये भी सवाल रिपीट हुआ है। गगनयान आपका करेक्ट हो जाएगा। अंतरिक्ष कैप्सूल है एक तरीके से तीन लोगों को ले जाने के लिए सक्षम है। गगनयान है मानव युक्त प्रथम अंतरिक्ष यान। अगला सवाल, अनुच्छेद 78 के तहत देश के प्रधान सॉरी देश के प्रशासनिक एवं विधायी मामले हो गए या फिर जो मंत्री परिषद परिषद के निर्णय हैं उनसे संबंधित राष्ट्रपति को सूचना देने का कर्तव्य किसका रहता है, तो वो आपका आंसर हो जाएगा प्रधानमंत्री का ये कर्तव्य रहता है आर्टिकल 78 के तहत में। अगला सवाल देखिएगा यहाँ पर, पृथ्वी का घूर्णन गति के कारण कौन सा बल उत्पन्न होता है जिससे पवनें अपनी दिशा है में विक्षेपित हो जाती हैं। ये भी अपने एक्स्ट्रा फैक्ट से सवाल पूछे गए। इससे पहले कोरियोलिस बल का मैं आपको बता चुका हूँ। तो पृथ्वी के घूर्णन गति के कारण ये बल उत्पन्न होता है, कोरियोलिस बल है जिसके कारण पवनें अपनी मूल दिशा से है वो विक्षेपित हो जाती हैं। और इसका मैं कुछ उदाहरण बताऊं आपको, ये तो कोरियोलिस बल का हो गया, पृथ्वी से जो पवनें हैं वो दिशा चेंज कर लेती हैं। एक और बल है, ऑप्शन में आपकी ये भी मिला होगा आपको, अभिकेंद्रीय बल है, जो ये वर्त आकार का रहता है ना, तो केंद्र की तरफ रखता है। तो इस प्रकार ये जो जैसे उदाहरण की बात करें तो सूर्य के चारों ओर ग्रहों की गति है, तो ये परिक्रमा करती है, जो रिवॉल्यूशन रहती है वो मोशन जो ग्रहों के चारों ओर प्राकृतिक, ये तो हो गई सूर्य के चारों ओर ग्रहों की गति, और बाकी जो ग्रहों के चारों ओर जितने भी प्राकृतिक और कृत्रिम उपग्रह हैं उनके लिए जो गुरुत्वाकर्षण बल लगता है अंदर की ओर, वो अभिकेंद्रीय बल है वो प्रदान करता है। और कोरियोलिस बल की बात करूं तो उत्तरी गोलार्ध में जो वायु की दिशा है वो किस साइड कन्वर्ट हो जा चेंज हो जाती है, तो वायु की गति की दिशा है वो दाईं ओर और दक्षिण गोलार्ध में ये बाईं ओर बदल जाती है। ये कारण क्या है, कोरियोलिस बल है, आपको ये पूछा गया था, इसका प्रमुख कारण हो जाएगा पृथ्वी की घूर्णन गति के कारण। अगला सवाल देखिएगा, महात्मा गांधी जी ने किस घटना के बाद 1922 में असहयोग आंदोलन वापस ले लिया था? ये भी सवाल रिपीट हुआ है। चौरी चौरा कांड है जो 4 फेब 1922 को हुआ था गोरखपुर जिले में, और इसी कारण ये चौरी चौरा कांड है, यहाँ पर हिंसा हो गई थी, जिसके हुआ क्या था कि चौरी चौरा एक जगह है जहाँ पर पुलिस ने जबरन एक जुलूस को रोकाना चाहा, जिसके फलस्वरूप जो जनता थी वो क्रोध में आकर थाने में आग लगा दी थी और थानेदार 21 सिपाहियों की मृत्यु हो गई थी और जो एक हिंसा में ये आंदोलन कन्वर्ट हो गया था। सो 19 फेब 1922 को बारदोली में हुई कांग्रेस की बैठक में असहयोग आंदोलन को समाप्त कर दिया गया था। कौन सी घटना के कारण? चौरी चौरा कांड के कारण 1922 में। थर्ड बौद्ध संगति किस राजा के काल में हुई? ये भी एक्स्ट्रा फैक्ट से सवाल आया। इससे पहले सवाल आया था कि चौथी बौद्ध संगति है वो कहाँ पर हुई थी, इस प्रकार आया था। और उसमें मैंने एक्स्ट्रा फैक्टर में बताया था कि तीसरी, प्रथम, दूसरी बौद्ध संगति किसके काल में हुई थी, अध्यक्ष कौन थे, ये सारे बताए थे। आज पूछ लिया थर्ड बौद्ध संगति किस राजा के काल में हुई है, तो अशोक के काल में ये हुई है। जो मौर्य वंश के शासक अशोक हैं उनके काल में तीसरी बौद्ध संगति आयोजित हुई थी। और तृतीय बौद्ध संगति कहाँ पर हुई थी? पाटलिपुत्र में दो सौ इक्यावन ईसा पूर्व में। अध्यक्ष कौन थे? तो मोगलीपुत्र तिष्य इनके अध्यक्ष थे। चौथी बौद्ध संगति की बात करें तो ये कनिष्क कुषाण वंश के काल में हुई है, जो कहाँ पर हुई थी? कश्मीर के कुंडलवन में। अध्यक्ष थे वसुमित्र, उपाध्यक्ष थे अश्वघोष। और इसी बौद्ध संगति के तहत में बौद्ध धर्म दो संप्रदाय हीनयान और महायान में विभाजित हुआ था चौथी बौद्ध संगति में। प्रथम बौद्ध संगति की बात करूं तो ये हुई थी राजगृह में चार सौ तिरासी ईसा पूर्व में। शासनकाल की बात करें तो अजात शत्रु के काल में हुई थी प्रथम बौद्ध संगति। द्वितीय की बात करें तो ये हुई थी दोस्तों वैशाली में। किन के काल में? कालाशोक जो शिशुनाग वंश के शासक हैं उनके काल में हुई थी। अध्यक्ष थे इस संगति के वो साब कमीर सरोकामनी इनके अध्यक्ष थे। अगला सवाल देखिएगा, 2017 में जीएसटी किस मंत्रालय ने लागू किया था? ये भी सवाल रिपीट हुआ है। 2017 में जीएसटी किस मंत्रालय ने लागू किया था? ये सवाल शायद 8 जनवरी के प्रथम पारी में पूछा गया था, जीएसटी किस मंत्रालय ने लागू किया है। तो डिपार्टमेंट ऑफ कंज्यूमर अफेयर्स के अंतर्गत मिनिस्ट्री की बात करें तो consumer affairs, food and public distribution. तो कंज्यूमर अफेयर्स जो आपके ऑप्शन होगा आपको करेक्ट करना था। जीएसटी है ये जो 1 जुलाई 2017 को कौन से संविधान संशोधन के तहत लागू की गई, तो 101वें संविधान संशोधन के तहत में लागू की गई है। जीएसटी जो परिषद है उनके अध्यक्ष कौन होते हैं? जो यूनियन फाइनेंस मिनिस्टर हैं, वित्त मंत्री हैं, वो अध्यक्ष होते हैं। मॉनिटर का आपको अन्य नाम पूछा है तो वी डी यू यानी विजुअल डिस्प्ले यूनिट हो जाएगा मॉनिटर का सिनोनिम। कंप्यूटर स्क्रीन पर जो ब्लिंक करती हुई, जो टिमटिमाती हुई, ब्लिंक करती हुई जो एक एरो रहती है, जैसे कि ये आप देख सकते हो ये एरो, तो उस बिंदु को दिखाने के लिए तो कर्सर का यहाँ पर पूछा है, इस एरो को क्या कहते हैं, जैसे कि एरो को यहाँ पर लेके जाता हूँ तो ये कर्सर कहलाती है। अगला सवाल देखिएगा यहाँ पर नाबार्ड की फुल फॉर्म आपको पूछा है तो नाबार्ड की फुल फॉर्म क्या हो जाएगी, तो ये भी एक इजी सवाल, national bank for agriculture and rural development. अब इसके हेडक्वार्टर की बात करें तो ये हेडक्वार्टर मुंबई में है और नाबार्ड जो स्थापित हुआ है वो 12 जुलाई उन्नीस सौ बयासी को हुआ है। वर्तमान में इनके चेयरमैन कौन है, तो जी आर चिंताला इनके चेयरमैन है। इसकी फुल फॉर्म आपको पूछी थी। और एक अन्य इंपॉर्टेंट फुल फॉर्म मैं आपको बता दूं फिक्की की, तो the federation of Indian chambers of commerce and industry हो जाएगी फिक्की की फुल फॉर्म। नोबेल पुरस्कार विजेता सबसे युवा, तो यंगेस्ट नोबेल प्राइज जो विनर हैं वो है मलाला यूसुफजई। कौन? मलाला यूसुफजई को मिला है 2014 में शांति का नोबेल प्राइज, जब उस समय वो 17 वर्ष की थी। ये पाकिस्तान से हैं। और बात करूं इससे पहले ये रिकॉर्ड किनके पास में था, मतलब सबसे युवा नोबेल प्राइज अभी जो सेकंड हो जाएंगे वो लॉरेंस ब्रैग है। 25 वर्ष की आयु में 1915 में फिजिक्स में उनको नोबेल प्राइज मिला है। और पूछ ले भाई नोबेल पुरस्कार प्राप्तकर्ता सबसे बुजुर्ग, सबसे ज़्यादा उम्र के कौन है, तो ये जॉन बी गुड एनफ है। 2019 को इन्हें रसायन विज्ञान का नोबेल प्राइज़ दिया गया था, जो कि 97 वर्ष की उम्र है उनकी। अगला सवाल देखिएगा, यहाँ पर सवाल पूछा गया है कांडू का पहाड़ी पर स्थित जो मुरुदेश्वर टेम्पल है वो किस राज्य में है? तो ये मुरुदेश्वर टेम्पल है जो कांडू का पहाड़ी पर स्थित है, ये उत्तर कन्नड़ जिला राज्य हो जाएगा कर्नाटक में है। देखिए इनसे मिलता जुलता एक और मंदिर है जो है मुरुंडीश्वर मंदिर है, ये मंदिर है चेन्नई तमिलनाडु में। अगला सवाल देखिएगा, भारतीय थल सेना दिवस है, सॉरी लोक सेवा दिवस, भारतीय लोक सेवा दिवस जो सिविल सर्विसेज डे है ये कब मनाया जाता है? तो लोक सेवा दिवस मनाया जाता है 21 अप्रैल को। कब? 21 अप्रैल को मनाया जाता है और इसकी शुरुआत हुई है 2006 से। और 21 अप्रैल को ही क्यों मनाया जाता है? क्योंकि 21 अप्रैल को इसी दिन सरदार वल्लभ भाई पटेल ने स्वतंत्र भारत के प्रथम लोक सेवा सत्र को मेटाकाफ हाउस में संबोधित किया था और इसी दिन 21 अप्रैल को प्राइम मिनिस्टर की ओर से अवार्ड दिया जाता है, लोक प्रशासन में विशिष्टता के लिए अवार्ड भी दिया जाता है भारतीय लोक सेवा दिवस के अवसर पर। आकाश का रंग नीला क्यों दिखाई देता है? तो ये प्रकाश के जो सूर्य का प्रकाश है उसके कारण जो वायुमंडल के कण हैं तो उनसे वो स्केटरिंग होता है, प्रकीर्णन होता है और जिसमें जिसकी वेवलेंथ सबसे कम होगी उसका ज़्यादा प्रकीर्णन होगा, ज़्यादा फैलेगा। तो यहाँ पर विबज्योर आप करेंगे तो सबसे कम वेवलेंथ किसकी होती है? वो होती है ब्लू की, इसलिए आकाश है वो नीला दिखाई देता है, वायलेट की होती है तो नीला यहाँ पर दिखाई देता है। अगला सवाल देखिएगा, भारत किस अंतर्राष्ट्रीय संगठन का सदस्य नहीं है? ये ऑप्शन दिए गए थे तो भारत हो जाएगा यहाँ पर नाटो का। नाटो है, इसका मतलब है नॉर्थ अटलांटिक ट्रीटी ऑर्गेनाइजेशन, मतलब उत्तरी अटलांटिक की संधि संगठन है, इसका सदस्य देश नहीं है। नाटो के टोटल 30 सदस्य देश हैं, बाकी जो एससीओ हो गया, जी ट्वेंटी, यूनाइटेड नेशंस, इन सभी के भारत सदस्य देश हैं। नाटो की बात करें तो हेडक्वार्टर इसका ब्रुसेल्स बेल्जियम में है, स्थापना उन्नीस सौ उनचास में हुई थी। और नाटो में यहाँ पर आपको पूछा जा सकता है अभी तीसवां सदस्य देश कौन सा बना है, उससे पहले उनतीस थे, अभी तीसवां बना है वो मार्च 2020 में बना है। उस राष्ट्र का नाम पूछ ले तो नॉर्थ मैसिडोनिया उसका नाम हो जाएगा। अगले सवाल की ओर बढ़ते हैं। बाकी नाटो के ये तीस सदस्य भी आप देख सकते हो, एक बार ब्रीफली निकाल लीजिए ताकि पता चल जाए, एग्जाम आ जाए नाटो का कौन सा नहीं है, तो ये भी आपको पता होना चाहिए। आरडीएक्स क्या है ये आपको पूछा है, तो ये एक ऑर्गेनिक कंपाउंड है, कार्बनिक यौगिक है जिसका प्रयोग विस्फोटक में होता है, तो इसके प्रसिद्ध विस्फोटक भी इसे बोला जाता है। इसका अन्य नाम है साइक्लोनाइट। क्या है? साइक्लोनाइट है। इसके फॉर्मूले की बात करें तो O two N two C H two का होल थ्राइस हो जाएगा इसका फॉर्मूला। कालिदास सम्मान किस राज्य सरकार द्वारा दिया जाता है? तो एमपी का ये कालिदास सम्मान दिया जाता है मध्य प्रदेश सरकार के द्वारा। इसकी शुरुआत 1980 में हुई है। अभी जो लेटेस्ट लास्ट में दिया गया था 2018 में दिया गया था एंजोली एला मेनन को।
अलीपुर बम कांड में कौन शामिल था? वैसे बात करूं अलीपुर बम कांड की तो इसमें टोटल उनचास से ज़्यादा पर केस चला था, तो इन ऑप्शन के अकॉर्डिंग अरबिंदो घोष इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। बाकी इसके अतिरिक्त खुदीराम बोस का भी नाम आता है, प्रफुल्ल चौकी हैं, ये सभी इसमें शामिल थे। और जो अलीपुर बम कांड है इसका अन्य नाम मुरारी पुकुर षड्यंत्र और मणिक टोला बम षड्यंत्र भी कहा जाता है। और ये केस कब हुआ था? क्रिमिनल केस हुआ था ये 1908 में। दंत रोग विशेषज्ञ जो दांतों के उपचार बड़ी छवि देखने हेतु किस दर्पण का उपयोग करते हैं? ये भी शायद रिपीट हुआ सवाल 8 जनवरी को दो सवाल यहाँ पर रिपीट हुआ, आप देख लेना फर्स्ट शिफ्ट का वीडियो। कॉन्केव मिरर हो जाएगा, दंत रोग विशेषज्ञ हैं वो अवतल दर्पण का उपयोग करते हैं। और बात करें कार के साइड का जो मिरर रहता है, जो कार का रियर व्यू देखने के लिए मिरर है वो उत्तल दर्पण से बने होते हैं। कौन सा दर्पण? उत्तल दर्पण। आपको पूछा था दंत रोग विशेषज्ञ का, तो ये अवतल हो जाएगा। प्रथम लोकसभा चुनाव कब हुए हैं? तो प्रथम लोकसभा चुनाव हैं जो आपको पूछा है, आम जनरल इलेक्शन हुए वो उन्नीस सौ इक्यावन बावन को हुए हैं। ऑप्शन में जो उन्नीस सौ इक्यावन बावन था वो करेक्ट करना था, क्योंकि 25 अक्टूबर उन्नीस सौ इक्यावन से 21 फेब उन्नीस सौ बावन तक हुए हैं प्रथम आम चुनाव है, जिसमें टोटल लोकसभा सीट की बात करें तो चार सौ नवासी सीट थी, आईएनसी की तीन सौ चौंसठ, सेकेंड पार्टी यहाँ पर सीपीआई रही है सोलह सीट के साथ में। लौह पुरुष यानी आयरन मैन ऑफ इंडिया है तो ये सरदार वल्लभ भाई पटेल हो जाएगा इनके आंसर, जो आयरन मैन है लौह पुरुष के नाम से जाने जाते हैं। 2020 में किस देश के सुप्रीम कोर्ट बिल्डिंग का उद्घाटन प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने किया है? तो मॉरिशस की ये बिल्डिंग है, जो मॉरिशस की कौन सी सुप्रीम कोर्ट बिल्डिंग है, भवन है, जिसका उद्घाटन है प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी। साथ ही साथ मॉरिशस के प्रधानमंत्री कौन है? प्रविंदर जगन्नाथ के द्वारा उद्घाटन किया गया है मॉरिशस के सुप्रीम कोर्ट भवन का, तो ये पीएम मोदी जी ने किया है। और ये भारत की सहायता से बनी पहली एक आधारभूत संरचना हो जाएगी जो कहाँ पर है? मॉरिशस की राजधानी पोर्ट लुइस में ये बनाई गई है। और इसके निर्माण हेतु 2016 में बजट आवंटित हुआ था मॉरिशस को 35.3 करोड़ डॉलर का यहाँ पर आर्थिक पैकेज दिया गया था। नेक्स्ट वन देखिए, कितनी पीएच में नीला लिटमस पेपर लाल हो जाता है? तो नीले को लाल कर रहा है मतलब अनिल हो गया, अमल हो जाएगा। अमल है वो नीले लिटमस पेपर को लाल कर देता है। और अमल के लिए पीएच वैल्यू कितनी है? जीरो से लेकर सात तक, यानी सात से कम होनी चाहिए। जो ऑप्शन में सात से कम था वो करेक्ट करना था। और बाकी क्षार का इसका उल्टा हो जाएगा, लाल को नीला कर देता है। कौन सा एलिमेंट या फिर तत्व नहीं है तो इसमें सिलिका हो जाएगा। सिलिका है, ये सिलिकॉन डाइऑक्साइड है, एस आई ओ टू रहता है, ये सिलिका यौगिक है। आपको तत्व पूछा है। अजमेर में किसकी दरगाह है? तो ये सूफी संत मोइनुद्दीन चिश्ती ख्वाजा की दरगाह है। तो ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती की दरगाह है जो 1236 में बनाई गई थी अजमेर राजस्थान में।
उपास्थि द्वार मछलियाँ कौन सी हैं? तो आपको पूछा है उपास्थि द्वार जो कार्टिलेज मछली रहती हैं वो कौन सी, उसका उदाहरण पूछा है। तो ये शार्क हो जाएगी आपके, शार्क दिया हुआ भी था। इसके अतिरिक्त जो बटोईदी है या फिर शंकुश है, तो शार्क और शंकुश इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। शार्क आपके ऑप्शन में था। और उपास्थिदार का मतलब क्या हो गया कि उनका अंदरूनी जो ढांचा है वो हड्डियों की बजाय उपास्थि या फिर कार्टिलेज से बना हुआ होता है। इसके अतिरिक्त, इसके विपरीत और कौन सी मछलियां होती हैं? ये तो उपास्थिदार हो गई, जो हड्डियों वाली होती है उसे ऑस्टियोइक्थिस बोला जाता है, वह मछलियां जिसके भीतरी ढांचा हड्डी से बना हुआ होता है। अगला सवाल देखिए, क्षेत्रफल की दृष्टि से छठा सबसे बड़ा देश कौन सा है? ये भी शायद 8 जनवरी, देखिए 8 जनवरी मेरे को लगता है तीन सवाल यहाँ पर 8 या 9 जनवरी एग्जैक्ट कंफर्म नहीं है मेरे को, ये सेम सवाल पूछे गए। आप एक बार दोबारा मैं आपको बता दूंगा टेलीग्राम पर। ये तीसरा सवाल फिर रिपीट हुआ एग्जैक्ट सवाल, क्षेत्रफल की दृष्टि से छठा सबसे बड़ा देश कौन सा है? तो ऑस्ट्रेलिया हो जाएगा। अब देखिए क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे बड़ा देश है वो रशिया है, उसके बाद कनाडा, फिर चाइना, फिर यूएस हो गया, ब्राज़ील हो जाएगा। तो आपको पूछा है छठा, तो 1 2 3 4 5 और छठा ऑस्ट्रेलिया है। सातवें की बात करें तो अपना इंडिया हो जाएगा, आठवां है वो अर्जेंटीना, फिर कजाकिस्तान और अल्जीरिया। और ये तो क्षेत्रफल की दृष्टि से हो गया। अब जनसंख्या की दृष्टि से भी अक्सर सवाल आ जाता है एग्जाम में, तो प्रथम चाइना जनसंख्या में, सेकंड इंडिया, तीसरे नंबर पर यूएस है, चौथे पर इंडोनेशिया है, पांचवें पर पाकिस्तान है और छठे पर है ब्राज़ील। अगला सवाल देखिएगा यहाँ पर सवाल नंबर 29 है, the early history of India के ऑथर कौन है? तो इस पुस्तक के ऑथर हैं Arthur Smith, Vincent Arthur Smith हैं the early history of India. तो इससे मिलता जुलता एक और नेम है early India from the origins to AD 1300। तो ये बुक बाई रोमिला थापर के द्वारा लिखित है, लेकिन आपको ये पूछा है early history of India Arthur Smith हो जाएगा। ब्रिटिश भारत में गवर्नर जनरल के पद के स्थान पर वायसराय पद की स्थापना कब हुई है? गवर्नर जनरल के स्थान पर वायसराय पद है ये सर्जित हुआ है अट्ठारह सौ अट्ठावन के भारत सरकार अधिनियम में। तो अगस्त अट्ठारह सौ अट्ठावन आपको करेक्ट करना था। और इसी अधिनियम के तहत जो कंपनी का शासन था भारत में उसको समाप्त करके डायरेक्ट ब्रिटिश शासन महारानी विक्टोरिया को सौंप दिया था। भारत का जो भी शासन है, नियंत्रण है। How many non permanent member हैं, ये भी रिपीटेड सवाल है। संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद में कुल कितनी अस्थायी सदस्य देश हैं? तो टोटल 10 अस्थायी सदस्य देश हैं संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद में। अस्थायी पूछा है तो 10 हो जाएंगे, स्थायी में 5 हैं। कार्यकाल रहता है अस्थायी का 2 वर्ष का। भारत अब तक 8 बार अस्थायी सदस्य रह चुका है। फेम 2 योजना का क्या उद्देश्य है? तो फेम 2 योजना है, इसके उद्देश्य से पूछा गया है। तो देश में इलेक्ट्रिक और हाइब्रिड वाहनों के तेजी से इस्तेमाल को बढ़ावा देने के लिए, तो इलेक्ट्रिक जो व्हीकल है उनके संबंधित हैं, इलेक्ट्रिक वाहनों के विनिर्माण, उनके तेजी से इस्तेमाल करने के लिए ये फेम 2 जो सेकेंड चरण है वो फरवरी 2020 को मंजूरी मिली। इसकी फुल फॉर्म क्या है फेम की? तो faster adoption and manufacturing electricals vehicle.
गंगा एक्शन प्लान किससे संबंधित है? तो प्रदूषण को घटाकर गंगा के जल की गुणवत्ता को बढ़ाना है। ये एक्शन प्लान है वो अठारह में ये पर्यावरण और वन मंत्रालय के द्वारा लाई गई योजना है। अभी इसके स्थान पर नमामि गंगे कार्यक्रम है, 2014 से शुरुआत की गई थी। भारत के कितने राज्यों की सीमा नेपाल के साथ लगती है? एक्स्ट्रा फैक्ट्स आया है, इससे पहले भारत और बांग्लादेश का आ चुका, तो उसमें मैंने आपको बताया था। तो भारत की यहाँ पर ऑप्शन में आपके पाँच, चार, तीन, छः इस प्रकार थे, तो आपको करेक्ट करना था पाँच। पांच राज्यों की जो सीमा है बाउंड्री वो नेपाल के साथ लगती है। एक हज़ार आठ सौ पचास किलोमीटर की बाउंड्री है। पांच राज्य कौन से हैं? तो उत्तराखंड, उत्तर प्रदेश, फिर आपके सिक्किम, पश्चिम बंगाल और बिहार पांच राज्य हैं। भारत पाकिस्तान तीन राज्य हो जाएंगे, राजस्थान, गुजरात, पंजाब है। यूटी में जम्मू कश्मीर भी आ जाता है। भारत भूटान में कितने राज्य हैं? तो भारत भूटान आप देख लीजिए, असम, अरुणाचल प्रदेश, पश्चिम बंगाल, सिक्किम और आपके ये चार राज्य हैं भारत और भूटान की बाउंड्री के लिए। और बांग्लादेश की बात करें तो पांच राज्य हो जाएंगे। बांग्लादेश में पांच कौन से? असम, पश्चिम बंगाल, मिजोरम, मेघालय और त्रिपुरा। अगला सवाल देखिएगा यहाँ पर, पृथ्वी की सबसे ऊपरी परत कौन सी है? तो ये क्रस्ट हो जाएगी, हिंदी में बोले तो भूपर्पटी। सबसे ऊपर क्रस्ट है, उसके बाद मध्य में मेंटल आ जाती है और सबसे केंद्र है आंतरिक परत है वो कोर हो जाएगी, जो उसमें भी आउटर कोर रहती है जो तरल अवस्था में है और इनर कोर है वो ठोस अवस्था में रहती है। और सबसे निचली परत जो कोर है ना, इसे निफ्फे भी बोला जाता है, मतलब इसमें निकल और लोहा पाया जाता है। अब एग्जाम में पूछा जाता है कि पृथ्वी की जो सबसे ऊपरी परत मतलब क्रस्ट हो गया और मध्य की मेंटल है, तो इनके मध्य की बाउंड्री को क्या कहा जाता है? जैसे कि ये आपके क्रस्ट है और ये मध्य की बाउंड्री है, नीचे आपकी मेंटल है और सबसे नीचे आपकी कोर रहती है, तो ये बाउंड्री कहलाती है वो महो कहलाती है। तो ये भी आपको याद रखना है। अगला सवाल देखिएगा, सवाल पूछा गया है सोनल मानसिंह किस क्षेत्र से संबंधित है? तो ये इंडियन क्लासिकल डांसर है, तो नृत्य आपको करेक्ट करना था, सोनल मानसिंह है, डांसर है। अगला सवाल देखिएगा, फॉरेस्ट रिसर्च इंस्टीट्यूट है, वन अनुसंधान संस्थान है, एक्स्ट्रा फैक्ट से रिपीट हुआ है, इससे पहले आ चुका है आपके केंद्रीय चावल अनुसंधान संस्थान है। तो ये आपको वन अनुसंधान का पूछा है तो देहरादून उत्तराखंड में उन्नीस सौ छह में स्थापित की गई थी। चावल अनुसंधान पूछ ले तो कटक में हो जाएगा। आलू अनुसंधान ये शिमला में, वन अनुसंधान जो पूछा गया है देहरादून में, भारतीय कृषि अनुसंधान नई दिल्ली में, वनस्पति अनुसंधान लखनऊ में, औषधि अनुसंधान ये भी लखनऊ यूपी में। चंद्र ग्रहण है वो कब होता है? तो चंद्र ग्रहण का पूछा है तो फुल मून या फिर हिंदी में बोले तो पूर्णिमा के दिन होता है। चंद्र ग्रहण का क्या मतलब हो गया कि चंद्रमा है, इनके ये आ जाएगी यहाँ पर पृथ्वी। अब चंद्रमा खुद का तो प्रकाश होता नहीं है, सूर्य के प्रकाश से ये चमकता है, तो पृथ्वी बीच में आ जाएगा तो प्रकाश मिलेगा नहीं, इसलिए यहाँ पर ग्रहण हो जाएगा। तो ये कब होता है? जब चंद्रमा पृथ्वी के ठीक पीछे उसकी परिछाया में आ जाता है, उस समय चंद्र ग्रहण हो जाएगा। इसके उल्टा यहाँ पर बात करूँ सूर्य ग्रहण की, सूर्य ग्रहण होता है दोस्तों अमावस्या को, नो मून में हो जाएगा आपके। और सूर्य ग्रहण का क्या कारण है? जब यहाँ पर चंद्रमा इसके बीच में आ जाएगी तो सूर्य का प्रकाश पृथ्वी तक नहीं पहुंचेगा। अगला सवाल देखिएगा, एंटी सैटेलाइट तकनीकी हासिल करने वाला चीन जो तीसरा देश है, तो पहले दो देश कौन से ये आपको पूछा है, तो पहले हैं अमेरिका और रशिया। ये भी कहीं ना कहीं एक्स्ट्रा फैक्ट्स आया, इससे पहले पूछा गया था कि भारत कौन सा देश बना है एंटी सैटेलाइट तकनीक हासिल करने वाला, तो भारत बना था चौथा, उसमें मैंने बताया था इससे पहले अमेरिका, रशिया और चाइना रह चुके हैं। आज पूछ लिया चाइना से पहले कौन थे, तो अमेरिका और रशिया। फिर आपके एक अंतिम सवाल देखिएगा, सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्रों के लिए कितनी राशि निर्धारित की गई है, तो ये आप कमेंट करके बताना। थोड़ी सवाल में लैंग्वेज चेंज हो सकती है, तो कितनी राशि, 5 लाख, 10 लाख, ऐसे कुछ ऑप्शन दिए गए थे। और बाकी दो रीजनिंग के सवाल भी हैं। और वीडियो एंड करें उससे पहले मैं आपको बता दूं, लाइक ज़रूर कर देना दोस्तों, आपके लिए इतनी मेहनत करते हैं कि पूरे के पूरे सवाल लेके आया हूं। अभी आप देख सकते हो नाइट को 11 बजे हैं और मेरे अभी डिनर भी करना है, तो आप सभी के लिए इतना कुछ कर रहे हैं तो लाइक ज़रूर बनता है, क्योंकि और भी आप यूट्यूब पर वीडियो देखने होंगे होंगे लेकिन इतने क्वेश्चन आपको किसी ने नहीं बताए हैं। यदि आप अच्छे लाइक करेंगे, 10,000 लाइक का मैं टारगेट रख रहा हूँ, तो नेक्स्ट टाइम मैं pdf रहेगी वो आपको जल्दी और भी एक्स्ट्रा फैक्ट भी आपके शामिल करूंगा, तो लाइक कर देना। एक सवाल रीजनिंग से दो सवाल बता देता हूं मैं कि जीभ का संबंध स्वाद से है, तो फेफड़ों का संबंध आपको पूछा है, तो ये आपके हो जाएगा एक सवाल रीजनिंग का। एक था रणथंभौर है वो बाघ है, बाघ के लिए प्रसिद्ध है, तो काजीरंगा, ये काजीरंगा रिपीट हुआ है, इससे पहले दो शिफ्ट में आ चुका है। काजीरंगा है वो किस हेतु प्रसिद्ध है, तो भारतीय गेंडा एक सींग के गेंडे के लिए प्रसिद्ध है, तो आपको एक सींग का गेंडा करेक्ट करना था। वीडियो पूरा देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं ऐसे किसी नए वीडियो के साथ। वंदे मातरम, जय हिंद दोस्तों।